हेलो, इस वीडियो में हम फार्मूला टैब के Function Library Group में logical function के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पर हम ये सीखेंगे कि एक्सेल शीट में टिक और क्रॉस सिंबल का यूज़ कैसे किया जाता है। कभी हमें जो पास स्टूडेंट होते हैं उनको हमें टिक से शो करना होता है और जो फेल स्टूडेंट होते हैं उनको क्रॉस से शो करना होता है। तो इसके लिए हम if function का यूज़ करते हैं। जैसे यहाँ पे ये दिया गया है, तो ये सब्जेक्ट है मैथ्स का, तो यहाँ पे ये कंडीशन लगाई हुई है कि जिसके नंबर 33 से ग्रेटर देन है या इक्वल टू है उसके लिए यहाँ पे टिक का चिन्ह यहाँ पे आए, और जिसके नंबर 33 से कम है उसके लिए यहाँ पे क्रॉस का सिंबल आए। तो इसको यहाँ पे कैसे ये किया हुआ है इसको इस वीडियो में हम समझेंगे। तो इसको करने के लिए पहले इनको डिलीट करेंगे, ये सिंबल डिलीट किए। डिलीट करने के बाद अब हम यहाँ पे if function का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद पहले क्या करेंगे, हम इंसर्ट टैब पे जाएंगे। इंसर्ट टैब पे जाने के बाद सिंबल यहाँ पे जाएंगे, सिंबल फंक्शन पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद तो सिंबल डायलॉग बॉक्स में हम ये देखेंगे कि यहाँ पे टिक का सिंबल और क्रॉस का सिंबल यहाँ पे कहाँ दिया गया है। तो इसको यहाँ पे फॉन्ट पे जाएंगे, यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे और भी इसमें जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इसके ओपन हो जाएंगे, और पे क्लिक करेंगे जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पे ओपन हो जाएंगे। अगर हमें यहाँ पे टिक का सिंबल और क्रॉस का सिंबल ढूंढना है तो हम यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे। तो ये क्रॉस का सिंबल और ये जो टिक का सिंबल है वो यहाँ पे विंगडिंग्स में दिया होता है। तो यहाँ पे हम डब्ल्यू ये लिखेंगे। लिखने के बाद यहाँ पे ये देखो विंगडिंग्स ये यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो विंगडिंग्स में यहाँ पे ये सारे ये सिंबल दिए गए हैं। तो ये जो सिंबल्स होते हैं इनके अपने करेक्टर कोड होते हैं। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये देखो ये करेक्टर कोड जो है इस सिंबल का 33 है। इस पे क्लिक करेंगे इसका करेक्टर कोड 80 है। और पे क्लिक करेंगे, इस पे क्लिक करेंगे इसका 106 है। तो यहाँ पे हम क्या ढूंढेंगे, टिक और क्रॉस सिंबल यहाँ पे ढूंढेंगे। तो यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे, इसको नीचे जाएंगे, ये देखो नीचे और नीचे किया तो ये देखो यहाँ पे ये क्रॉस का सिंबल है और यहाँ पे ये टिक का सिंबल है। तो अब हम ये देखेंगे कि इसका जो करेक्टर कोड है वो कितना है क्रॉस का, और ये जो टिक का करेक्टर कोड है ये कितना है। तो यहाँ पे हम ये क्लिक करेंगे क्रॉस पे। तो क्रॉस पे क्लिक करने के बाद ये देखो क्रॉस का जो करेक्टर कोड है यहाँ पे, तो क्रॉस के लिए 251 करेक्टर कोड का यूज़ करेंगे। टिक का सिंबल है, ये देखो यहाँ पे क्लिक किया तो टिक का करेक्टर कोड जो है यहाँ पे दिया गया है 252। तो ये हम याद रखेंगे। तो जब हम यहाँ पे if function use करेंगे तो इन करेक्टर कोड को याद रखेंगे। इसके बाद क्या करेंगे, इसको बंद करेंगे। बंद करने के बाद तो यहाँ पे हम if formula use करेंगे। तो फार्मूला को लिखने के लिए सबसे पहले इक्वल टू साइन ये लगाया। लगाने के बाद यहाँ पे इफ़ ये लिखेंगे, इफ़ लिखा। लिखने के बाद यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे, डबल क्लिक किया। इसके बाद है लॉजिकल टेस्ट, यहाँ पे हम कंडीशन लगाएंगे। तो हम कंडीशन किसके ऊपर लगाएंगे, यहाँ पे 40 के ऊपर लगाएंगे। तो इस सेल पे क्लिक करेंगे। तो इस सेल पे क्लिक करने के बाद ये सेल का नेम यहाँ पे आ जाएगा सी थ्री। सी थ्री लिखने के बाद यहाँ पे कंडीशन लगाएंगे ग्रेटर देन इक्वल टू और इसके बाद यहाँ पे 33 ये लिखा। तो ये हमने यहाँ पे लॉजिकल टेस्ट में लिखा C three is greater than equal to thirty three. इसके बाद आ गया है वैल्यू if true. तो यहाँ पे हम वो लिखेंगे जो कि हमने पीछे सिंबल का करेक्टर कोड देखा था, वो यहाँ पे लिखेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे, पहले कोमा लगाएंगे, इसके बाद लिखेंगे 4, ये लिखा, यहाँ पे डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद ये आगे देखो ये 4, इसके बाद दिया हुआ है नंबर। तो करेक्टर कोड क्या था जिसके लिए हमने टिक का सिंबल यहाँ पे यूज़ करना है, उसका करेक्टर कोड है 252 है, यहाँ पे 252 ये लिखा। इसके बाद ब्रैकेट बंद की, इसके बाद कोमा, इसके बाद अगला जो क्रॉस का सिंबल है उसका करेक्टर कोड लिखेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे 4, ये देखो यहाँ पे 4 ये आ जाएगा, इसके डबल क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे नंबर लिखेंगे, तो आगे क्रॉस का यहाँ पे करेक्टर कोड है 251 ये लिखा। इसके बाद ब्रैकेट बंद करेंगे, ब्रैकेट करने के बाद फिर इसको ब्रैकेट को बंद करेंगे। बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे ये सिंबल आ गया। तो अभी तक हमारे पास यहाँ पे टिक और क्रॉस का सिंबल नहीं आया हुआ है। तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, होम टैब पे जाएंगे। होम टैब पे जाने के बाद यहाँ पे फॉन्ट पे जाएंगे। फॉन्ट पे जाने के बाद यहाँ पे हम बिंगडिंग्स यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको स्क्रॉल करेंगे या यहाँ पे हम डब्ल्यू पे क्लिक करेंगे। डब्ल्यू पे क्लिक करने के बाद इसको फिर स्क्रॉल करेंगे। ये देखो स्क्रॉल किया और यहाँ पे ये विंगडिंग्स ये आ गया है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये टिक का सिंबल यहाँ पे आ जाएगा।
तो ये सिंबल आने के बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको स्क्रॉल करेंगे नीचे। ये देखो स्क्रॉल किया, स्क्रॉल करने के बाद तो यहाँ पे जिनके मार्क्स 33 या इससे ग्रेटर देन है उनके लिए यहाँ पे टिक का सिंबल आ गया है, और जिनके मार्क्स यहाँ पे 33 से कम है यहाँ पे क्रॉस सिंबल यहाँ पे यूज़ हो गया है। ये देखो यहाँ पे 40 है तो यहाँ पे टिक का सिंबल आ गया, यहाँ पे 20 है तो यहाँ पे क्रॉस का सिंबल आ गया है, आगे 55 है यहाँ पे टिक का सिंबल है। तो इस तरह से Logical Function के द्वारा हम टिक का सिंबल या क्रॉस का सिंबल यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने ये देखा कि if function के द्वारा टिक का सिंबल और क्रॉस का सिंबल कैसे यूज़ किया जाता है, इसके बारे में जाना। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।